Hello everyone, previous lecture में हम लोगों ने ये क्वेश्चन अटेम्प्ट किया था, आपको याद आ रहा होगा, और मैंने होमवर्क में आपको ये क्वेश्चन दिया था। ठीक है, आई होप आप लोगों ने अटेम्प्ट किया होगा। आंसर देखो बेटा बहुत इजी है। अगर आपको लास्ट लेक्चर में ये समझ में आ गया था ना कि हमने ये प्रोग्राम कैसे चलाया है, तो आप ये भी कर गए होगे, है ना, ये वाला भी बहुत आराम से आप कर गए होगे। देखो बेटा कुछ भी नहीं है, क्या कर रहे थे हम, आपको याद आ रहा है ना, रूट पे हम कॉल करते थे, फिर हम क्या बोलते थे कि क्या ये नल है, नहीं। फिर मैं क्या बोलता था, क्या इसका लेफ्ट या राइट नल है, दोनों लेफ्ट एंड राइट है ना, लेफ्ट एंड राइट नल है, मैं कहता था नहीं। तो फिर हम क्या रिटर्न करते थे, one plus one plus dash plus dash कर देते थे, डैश के लिए फिर नीचे आ जाते थे एंड सो ऑन, यही कर रहे थे ना। तो अब आपको करना क्या है बेटा, लीफ नोड को टेन से मल्टीप्लाई करवाना है। लीफ नोड को टेन से मल्टीप्लाई कराने का मतलब क्या होगा कि जब जब लीफ मिले ना तब तक आप टेन रिटर्न करा दो, वेरी सिंपल है ना भाई। देखो सीधी सी बात है, अगर आपके पास से एक्स लीफ नोड्स हैं, ठीक है, लेट मी शो यू, बिल्कुल इजी बात है, आपके पास से एक्स लीफ नोड्स हैं, ठीक है, तो एक्स लीफ नोड के लिए देखो आप जब बार बार यहाँ से वन रिटर्न करवा रहे थे तो सारे one plus one plus one imagine करो सारे ऐड होते जा रहे हैं ना बार बार ही, है ना, तभी तो टोटल मिला करके एक्स आया ना, है कि नहीं। बस तो अब आप क्या करो, आप बार बार ही ten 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 add करवा दो। तो जब जब आप टेन टेन ऐड कराओगे एक्स टाइम्स, तो यहाँ से क्या पैदा हो जाएगा बेटा, टेन मल्टीप्लाइड बाय एक्स। यही आपको चाहिए, दस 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 एक्स बार ऐड करोगे तो टेन इंटू एक्स नहीं हो जाएगा, वही कहानी है, बस कुछ भी नहीं है। तो मतलब मोटी मोटी बात क्या, मैं इसकी कॉपी बनाता हूँ फटाफट से, फिर उसमें समझा देता हूँ आपको। कॉपी स्लाइड पेस्ट, हाँ जी, और लो जी, अब हम यहाँ पे क्या कह देंगे, बस यहाँ पे आप टेन कर दो, ठीक है, रिटर्न कर दो ten. Let me use it green colour only, और फिर मैं वेरीफाई भी कराता हूँ आपको, ठीक है। अच्छा, और साथ साथ मैंने इसके बारे में इंटरनल नोड के बारे में क्या कहा था, five multiplied by internal node. भाई इंटरनल नोड्स जितनी भी होंगी वन प्लस समथिंग कर करके आप कर रहे थे ना, one plus non leaf P left plus non non leaf P right, है ना, ऐसे हम वन प्लस समथिंग करके कर रहे थे, तो मतलब बार बार one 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 add हो रहे थे। अब फाइव फाइव ऐड करना है तो सीधी सी बात है बेटा, यहाँ पे पांच कर दो, सो सिंपल, हो गया काम खत्म। अब मैं आपको चला के दिखा देता हूँ, है ना, अगर आपको डाउट है कि सर नहीं चलेगा एंड सो ऑन, मैं चला के दिखा देता हूँ, एक मिनट लगेगा। हाँ जी, तो वही सारी कहानी रिपीट करनी है हमने, है ना, तो यहाँ पे हम लिखते चले जाएंगे। ओके, चलो ये सारा हटा ही देते हैं यार, एक मिनट लगेगा, सारा फटाफट से हम देख लेते हैं। हाँ अभी शुरू हो जाओ फटाफट। सबसे पहले हम रूट नोड से शुरू हुए, बोला p is equal to null return zero. तो सबसे पहले हमने यहाँ पे देखा क्या ये नल है, नहीं। क्या इसका लेफ्ट और राइट दोनों नल है, नहीं। तो फिर लेफ्ट कॉल करना है, बट उसके लिए मतलब इस ये वाला पार्ट हमारा चलेगा। फाइव प्लस समथिंग करना है, तो अब आप क्या लिखोगे, five plus dash plus dash, ठीक है, आई होप आप समझ पा रहे हो। पहले डैश के लिए इधर लेफ्ट वाली तरफ आ जाएंगे क्योंकि लेफ्ट है ना, इधर लेफ्ट में आ जाएंगे। ये देख लो भाई पी लेफ्ट है ना, तो इसलिए इसमें आ गए। इसमें आने के बाद बोला फटाफट से क्या ये नल है, नहीं। क्या इसका लेफ्ट राइट दोनों नल है, नहीं। तो फिर आपको क्या करना है, फाइव प्लस, तो five plus dash plus dash, ठीक है जी। अब नीचे आ गए, है ना, ये डैश को सॉल्व करने के चक्कर में नीचे आ गए, पी लेफ्ट कॉल किया ना, नीचे आ गए। यहाँ पे बोला क्या ये नल है, नहीं। क्या इसका लेफ्ट राइट दोनों नल है, यस। तो क्या रिटर्न होगा, टेन। ध्यान से देख लो टेन। तो आपने यहाँ पे क्या रिटर्न करा दिया, टेन। तो पहले डैश में हमने टेन फिल कर दिया। आगे फिर प्लस, फिर इसके लिए हम गए राइट की तरफ गए, हाँ जी, तो यहाँ पे आ गए। यहाँ पे आने के बाद बोला क्या ये नल है, नहीं। क्या इसका लेफ्ट राइट दोनों नल है, यस। तो क्या रिटर्न होगा, टेन। अभी समझाते देखो बेटा टेन, तो इसने यहाँ पे टेन रिटर्न कर दिया। तो ट्वेंटी फाइव टोटल पच्चीस इधर रिटर्न हुआ। अच्छा जी, फिर प्लस, अब ये राइट वाली तरफ आएंगे। अब यहाँ पे जाके क्या बोला, क्या ये नल है, नहीं। क्या इसका लेफ्ट राइट दोनों नल है, नहीं। लेफ्ट में आ गए। लेफ्ट में आने के बाद देखा क्या ये क्या ये नल है, नहीं। क्या इसका लेफ्ट राइट दोनों नल है, यस, दोनों नल है। तो फिर आपको क्या रिटर्न कराना है, टेन। तो आपने क्या रिटर्न कराया, टेन। अच्छा मैं यहाँ लिख फाइव प्लस करना भूल गया, सॉरी फॉर दैट। हाँ, तो आपने इस नोड पे आकर क्या बोला था, क्या नल है, नहीं। क्या इसका लेफ्ट राइट दोनों नल है, नहीं। तो फिर five plus dash plus dash ये करना था, और लेफ्ट में आ गए। यहाँ पे आकर के बोला कि क्या ये नल है, हाँ जी, सॉरी क्या ये नल है, नहीं। क्या इसका लेफ्ट राइट दोनों नल है, यस। तो क्या रिटर्न कराया, टेन। तो इसने यहाँ पे टेन रिटर्न करा दिया, ठीक है जी। अच्छा प्लस अब इस पे आना था हमारे को, यहाँ पे आए, ये तो नल मिला है हमारे को, है ना। तो फिर वही बात है, पी राइट कॉल कर नल है तो, तो रिटर्न जीरो होने होना, उसको तो कोई रोक नहीं सकता, तो प्लस जीरो हो जाएगा। चलो जी पंद्रह, तो प्लस पंद्रह, ये ऊपर इसने पंद्रह दे दिया, तो पच्चीस पाँच तीस, तीस चालीस पैंतालीस, forty five is our answer. तो यहाँ पे बेटा चेक करो फोर्टी फाइव आना चाहिए, आना था कि नहीं, आराम से देखो। आ, हमने करना क्या था, ten into leaf node plus five into internal node. तो लीफ नोड्स कितने हैं बेटा यहाँ पे देख लो आराम से, थ्री हैं, तो ten into three plus five into internal node, internal node कितनी है बेटा, थ्री ही है, तो ten into three thirty, thirty plus fifteen forty five, बिल्कुल फोर्टी फाइव आंसर चाहिए था, और वही मैंने आपको फोर्टी फाइव निकाल करके दिखाया है। तो अब मेरे ख्याल से ये आपके लिए बेटा टॉय बन चुका है, अब आप इसके साथ बहुत आराम से प्ले कर सकते हैं, जो बोलोगे मैं वो करके दिखा दूंगा, मजाक नहीं है बेटा, इस तरीके के पेपर सवाल में आए हैं, और इस, इस तरह के क्वेश्चन उल्टा हो जाता है कई बार, इस तरह के क्वेश्चन आपके गेट एग्जाम में आए हुए हैं बेटा, प्लीज ध्यान रखना, ठीक है जी। चलो अच्छा, अब फालतू की बातें हैं, किसी मतलब लीफ नोड्स को पांच से मल्टीप्लाई कराना है, इंटरनल नोड को दो से मल्टीप्लाई करवाना है, जो जैसे कराना करा लेना भाई, जिससे मल्टीप्लाई कराना है ना वही उठा कर लिख देना यहाँ पे बस, ठीक है। तो सिंपल भाषा में बोलूं, सिंपल भाषा में बोलूं मैं, ये देखो इसको, इसको जनरलाइज कर देता हूँ, है ना, आप लोगों के लिए जनरलाइज कर देता हूँ। तो ये, ये देखो कॉपी, इसको दोबारा से पेस्ट करते हैं और यहाँ पे मैं आपके साथ फटाफट से डिस्कस कर लेता हूँ, है ना। अगर मैं यहाँ पे बोल देता से रिटर्न एक्स और यहाँ पे मैं बोल देता रिटर्न वाई, Y plus something. तो अब फाइनली आपके पास क्या होता है, x multiplied by leaf nodes plus में y multiplied by internal node. This is my final answer. ठीक है, आई होप आप समझ पा रहे होगे। इसको करो नोट डाउन। अब थोड़ा सा और मजा देता हूँ तुम्हारे को, है ना। लेट मी कॉपी दिस। ये टेम्पलेट बस आपकी अगर माइंड में फिट होगा ना, बहुत जल्दी बढ़िया बढ़िया काम करके आओगे पेपर में। ठीक है, तो अगर मेरे को सिर्फ और सिर्फ लीफ नोड्स गिननी थी, इंटरनल नोड नहीं गिननी थी, सिर्फ लीफ नोड्स गिननी, इंटरनल नोड नहीं गिननी है, तो बस यहाँ पे आपको क्या करना चाहिए था, y की बजाय यहाँ पे जीरो डालना चाहिए था और यहाँ पे x की बजाय क्या डालना चाहिए था, वन। तो वन इंटू लीफ नोड प्लस में जीरो इंटू इंटरनल नोड। तो क्या मतलब हुआ इसमें, x की वैल्यू क्या भरोगे आप, वन। इससे अच्छा प्रोग्राम और इस तरीके से बेटा कहीं पढ़ने को नहीं मिलेगा, मैं सच बता रहा हूँ तुम्हारे को, जीरो प्लस। ठीक है, तो यहाँ पे वन कर दिया, यहाँ पे जीरो कर दिया। वन मतलब leaf node multiply by one हो जाएगा और internal node multiply by zero हो जाएगा। सो सिंपल, है ना। तो बहुत आराम से और बहुत बढ़िया आंसर निकलेगा। मेरे ख्याल से मेरे को बोलने की जरूरत ही नहीं होनी चाहिए। आप चेक करना चाहते हो तो आप खुद से चेक कर सकते हो, प्लीज। ये मैं आपको वेरिफिकेशन के लिए होमवर्क में दे रहा हूँ, you can check it out yourself. अच्छा, लीफ नोड निकाल ली। अगर इंटरनल नोड निकालनी थी तो आप क्या करते हैं भाई, zero into leaf node plus में वन इंटू इंटरनल नोड। तो यहाँ पे आप जीरो कर देते, यहाँ पे वन कर देते। लेट मी डू इट, कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। तो हमने यहाँ पे, अच्छा मैं प्रोग्राम का टाइटल चेंज कर, हाँ टाइटल मैंने हटा ही दिया, बढ़िया किया है ना। तो आपको पता लग गया होगा कि हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं। पीछे वाला टाइटल भी हटा देता हूँ, फिर कहीं आप नोट डाउन करके बैठ जाओ, इसको हटाओ यहाँ से, है ना। X into leaf node plus y into internal node, ये हम करना चाह रहे थे। अच्छा, उससे पीछे, हाँ तो ये भी वो नहीं था, इसको भी हटाओ यहाँ से, है ना। तो ये यहाँ पे फिलहाल आपने अभी फिलहाल क्या किया है, ten into leaf node plus में फाइव इंटू इंटरनल नोड। ठीक है, क्या किया आपने, ten into leaf node plus में फाइव इंटू इंटरनल नोड। ठीक है, तो यहाँ से आपका आज का लेक्चर शुरू हुआ था, ये आप आराम से नोट डाउन कर सकते हो। ठीक है जी, ये कर लो, उसके बाद ये कर लो, ये जनरल टेम्पलेट बन गया। उसके बाद फिर ये निकाल दिया मैंने, how to find the leaf nodes, सिर्फ लीफ नोड की गिनती करनी है बेटा। ठीक है, अच्छा फिर अब मैं आपको ये दिखा देता हूँ, कॉपी पेस्ट, और अगर खाली इंटरनल नोड की गिनती करनी थी तो अब आप क्या करोगे, खाली अगर आप इंटरनल नोड की गिनती करना चाहते थे, इंटरनल नोड की गिनती करना चाहते थे तो क्या करना चाहिए था भाई, इसको ऑफ कोर्स जीरो और इसको ऑफ कोर्स वन। तो यहाँ पे क्या, यहाँ पे क्या लिखना था, जीरो, और बस यहाँ पे क्या लिखना था, वन। हो गया काम खत्म। ठीक है, तो मेरे ख्याल से आप पकड़ गए होगे, इसमें कोई खास टेक्निकलिटी है नहीं। करो शाबाश, नोट डाउन, आओ आगे। अच्छा जी, अब बस अब एनालिसिस आएगा। मेरे ख्याल से बिल्कुल टाइम की बर्बादी है बेटा, सब आप जानते हो। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हर एक केस में क्या आएगी, थीटा एन आएगी। ठीक है, चाहे बेस्ट हो चाहे वर्स्ट हो चाहे एवरेज हो। और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी वही है जो, जो हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था, कोई नया काम है ही नहीं ना। अगर कोई नया काम होता तो बेटा मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करता, सब कुछ करता। बात तो वही है, ज्यादा से ज्यादा जैसे लास्ट लेक्चर में बोला था, चलो चाहते हो एक बार और कुछ आपके मन में आता है कि सर चंद शब्द हो जाए आपकी तरफ से, चलो बेटा मेरी तरफ से दो चार शब्द मैं बोल देता हूँ। आपने इंटरनल नोड्स को तीन तीन बार विजिट किया होगा, जिसके दो दो चाइल्ड है उसको तीन तीन बार विजिट किया होगा, जिसका एक एक चाइल्ड है उसको दो दो बार विजिट किया होगा, जिसका एक भी चाइल्ड है उसको एक एक बार विजिट किया होगा।
तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली आप ज़्यादा से ज़्यादा आप मान लो कि हर एक नोड को वर्स्ट केस में तीन तीन बार विजिट किया तो थ्री इंटू एन आ गई कॉम्प्लेक्सिटी, और, और एक एक बार विजिट करने का कांस्टेंट टाइम है। याद करो लास्ट लेक्चर में सारा बताया था, बिल्कुल वही कॉपी पेस्ट मारो, बिल्कुल वही एकदम से, ठीक है। तो मेरे ख्याल से बोलने की जरूरत नहीं है। तो थीटा एन आना ही आना एवरी केस में, और जबरदस्ती अगर आप रिकरेंस रिलेशन चाहते हो वो भी मैं लिख के दिखा दूँगा, उसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं है ना। हाँ, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी में क्या था बेटा, एक्स्ट्रा स्पेस, एक्स्ट्रा स्पेस का हम बात करेंगे जो हमने स्टैक के लिए यूज किया था। बेस्ट केस में थीटा लॉग एन आया था, वर्स्ट केस में भी मैंने प्रॉपर प्रूव किया था, याद करो लास्ट लेक्चर में, बिल्कुल वही काम तो वही है, काम में कोई चेंज है ही नहीं, बिल्कुल वही प्रोग्राम है, कुछ भी नहीं है, है ना। बस इधर उधर बस हमने थोड़ा बहुत इधर उधर शिफ्टिंग करी और कुछ नहीं किया। और एवरेज केस में of course, sorry worst case में थीटा एन आया था, है ना, वर्स्ट केस में थीटा एन आया था और एवरेज केस में थीटा लॉग एन आया था। और मैंने प्रूव भी किया था आपको लॉग एवरेज केस में लॉग एन क्यों आ रहा है एंड सो ऑन, है ना। आई थिंक याद आ रहा होगा सबको, एक्स्ट्रा स्पेस है। और वैसे जो है ही एन नोड्स है तो ऑफकोर्स थीटा एन तो है ही है, है ना। अभी फिलहाल स्पेस टोटल स्पेस कितना लगाया हमने इनपुट के लिए, इनपुट प्लस एक्स्ट्रा बोलते थे ना, तो एक्स्ट्रा हो गया और इनपुट तो थीटा एन है ही है, है ना, एन नोड्स है अगर तो। तो ओवरऑल तो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी थीटा एन आनी आनी एवरेज एवरी केस में, बट एक्स्ट्रा स्पेस अगर पूछेगा या स्टैक स्पेस पूछ लेगा एंड सो ऑन, तो वो ये करके आना है आपको। तो मेरे ख्याल से आप पकड़ गए होगे, इसमें कोई खास टेक्निकलिटी है नहीं, एनालिसिस हो चुका है। रिकरेंस रिलेशन फालतू की बातें लिखना चाहते हो तो फिर भी लिख देता हूँ मैं। बेस्ट केस के लिए क्या लिखोगे, T of N is equal to two T N by two plus some constant time that is theta one. तो इसकी आपको निकालनी आती है, है ना, ये आएगी वही थीटा ऑफ एन, है ना। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी लिख करके दिखा रहा हूँ मैं, सॉरी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के लिए सीधा लिख करके दिखा रहा हूँ। और वर्स्ट केस में क्या आ जाएगी, two T N minus sorry T of N minus one, T of N is T of N minus one plus theta one, ये भी घुमा फिरा करके थीटा एन आएगी। लास्ट लेक्चर में सारी कहानी कर रखी है बेटा, बार बार बोल के मैं टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, प्लीज आप नोट डाउन कर सकते हो। सब बातें वही है, कुछ भी नहीं, लिखना भी नहीं चाहिए था मेरे को ये सब, बट फिर भी मैंने लिख करके दिखा दिया जस्ट टू रिवाइज। करो नोट डाउन। चलो अब हम आते हैं जी आगे, how to find height of binary tree. So बहुत बढ़िया सवाल है, काफी बार आया है बेटा, ध्यान रखना। हाइट कैसे निकालेंगे भाई, ठीक है। देखो पहली बात तो ये समझो हाइट होती क्या है, ये सब बातें मैंने पहले आपके साथ प्रीवियस लेक्चर्स में बहुत बार कर रखी है, बट जस्ट टू रिवाइज। देखो बेटा सपोज करो मैंने एक ही छोटा सा सिंपल सा ट्री बनाया, इसकी हाइट कितनी है भाई, आप सीधा बोलोगे हाइट इज वन, है ना, दिख रहा है भाई हाइट वन है, ठीक है। तो करना क्या होता है बेटा, रूट की हाइट, पहले ये भी ध्यान रखना है, height of tree is height of root, height of tree is equal to height of root. Root की हाइट जितनी है दैट इज ट्री की हाइट। तो इस ये रूट है ना, इसकी हाइट बता दो कितनी है, बस इससे देखना है जो फारदेस्ट लीफ नोड होगी उसका distance, distance of a given node to the farthest leaf node that is known as height of the node. ठीक है, मैं डेफिनेशन लिख देता हूं। हाइट ऑफ नोड क्या होती है बेटा, Distance of node from the farthest leaf node, जो भी उससे फारदेस्ट लीफ नोड, सबसे दूर से दूर लीफ नोड नजर आ रही होगी ना, वहां तक का डिस्टेंस देख लो, that is the height of the node. ठीक है, height of the node is distance of the node, uh, from the farthest leaf node. ठीक है, फारदेस्ट लीफ नोड से उस नोड का डिस्टेंस कितना है, that is known as height of the node, simple. और, uh, ट्री की हाइट कितनी होती है, जितनी रूट की हाइट होती है। ठीक है, उसके हिसाब से हम देख लेंगे। तो, uh, दो ही लीफ नोड है इसके अंदर, ये एक, डिस्टेंस कितना है, एक ही है, तो ऑफकोर्स कितना आ गया, हाइट एक आ गई। ठीक है, अच्छा और, और देखो एग्जांपल्स, एग्जांपल बहुत सारे हैं, सिंपल। या ये देखो खाली एक रूट बना करके छोड़ दिया मैंने, इसकी हाइट कितनी आएगी बेटा, ऑफकोर्स जीरो आएगी, है ना, क्योंकि इसका कोई आगे चाइल्ड ही नहीं है। ठीक है, तो अगर सिर्फ एकमात्र रूट नोड है और कुछ भी नहीं है तो उसकी हाइट जीरो आएगी, जीरो हाइट है बेटा इसकी। ठीक है जी। अच्छा और देखना है आपको, और एग्जांपल्स देखो, लो भाई मैंने ऐसे कर दिया, इसकी हाइट बता दो भाई, सीधी सी बात है, राइट में तो कुछ है ही नहीं, लेफ्ट में दो है तो आप कोर्स बोलोगे दो हाइट है इसकी। ठीक है, अच्छा और एग्जांपल दूं, जैसे सपोज कर लो, ये लो भाई एक ऐसे, अब बताओ कितनी हाइट है भाई इसकी, आप बोलोगे भाई रूट की हाइट देखनी है बस, है ना, रूट की हाइट देखो तो ये दो हो गई, ऐसे देखो दो, यहाँ पे एक ही है, तो ठीक है जी, तो दो ही आएगी, हाइट विल बी टू, है ना। फारदेस्ट लीफ नोड का देखना है, एक यहाँ पे लीफ नोड, यहाँ पे डिस्टेंस एक है, और इधर देखोगे तो दो है डिस्टेंस, तो दो बड़े से बड़ा उठाना है, है ना। और एग्जाम्पल चाहिए, लो भाई, नो नंबर ऑफ नोड से मेरा मतलब नहीं है, है ना, बस मेरा मतलब है फारदेस्ट लीफ नोड से। अभी इसका बता दो अभी फटाफट, आप बोलोगे एक दो तीन, फारदेस्ट लीफ नोड का डिस्टेंस तीन है, और यहाँ से देखोगे तो दो है, तो ठीक है जी, हम आंसर तीन करके आएंगे। ठीक है जी, चलो अब फालतू का टाइम बर्बाद बंद, अब मैं आपको सीधा एक बढ़िया बड़ा सा एग्जांपल दिखा देता हूं, उसी से सारा समझ में आ जाएगा कि एग्जैक्टली क्या सीन है भाई। ठीक है, चलो जी, इत, इत, ये, ये चलो बस, अब बताओ इसकी, इस ट्री की हाइट कितनी है भाई। अब बोलोगे आराम से सर कोई दिक्कत नहीं है, रूट की हाइट बता दो फटाफट पता लग जाएगा। तो दूर से दूर जो लीफ नोड दिख रही है उसका एक दो तीन चार पांच दिख रहा है भाई। ठीक है, और यहाँ से देखो एक दो तीन, या फिर और आगे एक दो तीन चार तक जा पाओगे, है ना, इस और कुछ नहीं आ रहा, तो मैक्सिमम कितनी आ जाएगी हाइट, पांच, मतलब मैक्सिमम देखा हमने फारदेस्ट लीफ नोड का डिस्टेंस कितना है, पांच है, तो इस इस ट्री की हाइट पांच है। आई होप आप समझ पा रहे होगे, है ना, समझ गए हो ना बेटा। ये लो येलो कलर से या रेड से लिख दूं या ऑरेंज से लिख देता हूं, चलो एक, ये दो, ये तीन, ये चार और ये पांच, ये पांच आई है ना। इस तरफ से देखो एक दो तीन आई है, इस तरफ जाओगे तो तीन आई है, इस तरफ जाओगे तो एक दो तीन चार आई है। ठीक है, तो मैक्सिमम आपको कितने नजर आ रही है, पांच नजर आ रही है, तो आपने पांच लिख डाला। चलो बस अब हमारा काम खत्म है। अब कैसे निकाले भाई, तो वही बात है, अगर आपको हाइट निकालनी है, लिखना तो वही मैं आपको बार बार बताता हूँ, रिकर्सिव प्रोग्राम हम लोग लिख रहे हैं, तो रिकर्शन बनाओ तो सही ना, कहाँ पे कैसे रिकर्शन काम आ रही है।
आप थोड़ा सा सोचोगे तो आपको पता लगेगा। दो मिनट का पॉज लो और सोचो, फिर मैं आपको अपना आंसर करता हूँ। काम बहुत आसान है, थोड़ा सा सोचोगे तो पता लग जाएगा। देखो बेटा, बात बड़ी आसान है, मैं आपको यहीं दिखाता हूँ। ये रूट होगी ना, तो रूट के इस तरफ जो अभी तक करते आ रहे हैं, है ना, मेन बात बार बार बताता हूँ बेटा, रिकर्शन में आपको टॉप लेवल का ध्यान रखना है बस, बाकी सारे सबसीक्वेंट लेवल का ध्यान रिकर्शन अपने आप करेगी। आपको सिर्फ और सिर्फ रिकर्सिव डेफिनेशन लिखते टाइम टॉप लेवल का ध्यान रखना है, ठीक है। ये इधर, ये इधर, ऐसे ये रूट हो गई मेरी, ये हो गया बेटा मेरा लेफ्ट सब ट्री और ये हो गया राइट सब ट्री। तो जो भी लेफ्ट सब ट्री की हाइट होगी वो देख लेना, जो भी राइट सब ट्री होगी उसकी हाइट देख लेना, दोनों में से जो बड़ा होगा वो पकड़ लेना। पकड़ने के बाद अब देखो यहाँ से यहाँ एक और प्लस वन और होना ही होना है ना, of course left sub tree right sub tree, और ये डिस्टेंस वन नहीं हो गया, ये भी वन नहीं हो गया, तो ऑफकोर्स वन कर देना ऐड, बस खत्म कहानी। तो हाइट क्या आ जाएगी भाई ट्री की, रूट की हाइट, मतलब वही ट्री की हाइट वही रूट की हाइट है, और वो क्या होगा, ऑफकोर्स क्या बोलोगे, maximum of maximum of L S T comma R S T, left sub tree और राइट सब ट्री, और वन प्लस जरूर करना है, बस वही बात खत्म हो जाएगी। मेरे ख्याल से इसमें और ज्यादा मुझे बोलने की जरूरत नहीं है। ये रिकर्सिव नाना करते करते मैंने रिकर्सिव डेफिनेशन सीधी आपको बता दी है ना, यही काम करना है और बार बार ये चीज चलती चली जाएगी, बस बस काम खत्म हो गया। चलो अब मैं इसको लिख के दिखा देता हूँ भाई, कोई टेंशन ही नहीं हमारी, है ना। चलो आओ आगे आओ। हाँ जी, हाँ भाई बताओ भाई कैसे लिखेंगे, बहुत इजी काम है। तो हम सबसे पहले एक एक मिनट, वही पीछे वाला प्रोग्राम ले आओ ना, थोड़ा जल्दी जल्दी काम हो जाएगा, है ना। आ, या या सीधा ही दिखा दूं, चलो कोई नहीं, पीछे वाले ले लेते हैं, थोड़ा सा टाइम बचाते हैं बेटा अपना, है ना, क्यों टाइम खराब करें हम। और वो टर्मिनेशन कंडीशन ढूंढनी है ना, वही वही टर्मिनेशन कंडीशन यहीं से ही आपको पता लग जाएगी। यही है घिसे पिटा एक ही प्रोग्राम है, बार बार मैं उसी को करता चला जा रहा हूँ, है ना। तो ये टेम्पलेट तो मेरे ख्याल से आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अब आप leaf node, non leaf node की गिनती, टोटल नोड्स की गिनती, किसी से किसी को मल्टीप्लाई करवाने वाला सब टेंशन आप खत्म कर लोगे। अच्छा एक बड़ी और, बस एक बड़ी और मेरे को ध्यान में आ गया है ना, मैं वो भी दिखा देता हूँ आपको, मजा आ जाएगा सच में, है ना। पीछे तो हमने देखा ही है प्रोग्राम, है ना। तो अगर मैं आपको ये कहूँ तो प्लस वाले तो सारे करा दिए मैंने आपको, माइनस वाला नहीं कराया, एक माइनस भी कराता हूँ ना, है ना। काम बड़ा आसान है, आप पकड़ जाओगे। मैं ये चाहता हूँ भाई, मैं चाहता हूँ internal node minus leaf node answer बताओ, internal node minus leaf node, what will be your answer. अब क्या करें यहाँ पे चेंजेस, मतलब जितनी इंटरनल नोड्स हैं और लीफ नोड्स हैं, internal node minus leaf node, leaf node करके ये आंसर मैं चाहता हूँ। कैसे करें, थोड़ा सा सोचोगे तो पता लग जाएगा। कुछ भी नहीं है बेटा, देखो internal node plus leaf node तो तुम्हारे को करना आता है, उसमें कुछ भी नहीं है। यहाँ पे भी वन रिटर्न होता था, यहाँ पे भी वन प्लस समथिंग हो जाता था, काम खत्म हो जाता था। अब इंटरनल माइनस लीफ नोड करने का मतलब क्या होगा, मैं लिखूंगा ना, यही है मैथमेटिक्स, हल्का फुल्का चेंजेस करना जानते तो हो गया काम। Plus minus one multiplied by leaf node, अब तुम पकड़ गए होगे। जैसे यहाँ पे इंटरनल प्लस पांच इंटू लीफ नोड करना होता था तो यहाँ पे पांच पांच रिटर्न कराते थे ना, अब minus one into leaf node है तो क्या टेंशन है, हो तो गया काम खत्म, ये लो, है ना, माइनस वन करो काम खत्म हो गया।
है कि नहीं? तो बस रिटर्न माइनस वन कर देना, बस इतना इजी हो गया। तो ये प्रोग्राम हमारे को अब क्या दे रहा है बेटा, internal node minus leaf node करके आंसर दे देगा। यहाँ पे return minus one minus one करते जाए तो जितने भी लीफ नोड्स होंगी वो सारी माइनस माइनस होती चली जाएंगी, और इंटरनल नोड में हम प्लस वन प्लस वन करते जा रहे हैं तो internal node minus leaf node करके जो भी आंसर होगा वो हमारे पास आ जाएगा। ऐसी leaf node minus internal node करना था तो यहाँ पे माइनस वन प्लस प्लस कर करके करते चले जाना, यहाँ पे प्लस वन रख लेना, सो सिंपल। अब internal node minus two into leaf node करना है, वो अब आपके लिए टॉय है, आपके लिए अब खिलौना है, अब आप इसके साथ बड़े आराम से प्ले कर सकते हैं। समझ गए हो ना? अगर leaf node minus internal node करना होता तो आप क्या करते, यहाँ पे माइनस वन कर देते, यहाँ पे आप क्या कर देते माइनस वन, और यहाँ पे क्या कर देते प्लस वन, सो सिंपल है ना। और अगर leaf node minus, uh, two times internal node करना होता तो आपने क्या कहानी करनी थी, यहाँ पे टू कर देते है ना, या माइनस टू कर देते है ना, क्योंकि इंटरनल नोड माइनस टू है और यहाँ पे लीफ नोड वाली प्लस वन होता ही रहता। या फिर internal node minus five times leaf node करना होता, कोई टेंशन ही नहीं है बेटा, यहाँ पे minus five minus five return करा देना और इंटरनल नोड हमारे पास one plus something one plus ही चलता ही रहेगा, खत्म। ठीक है, कितना आसान हो गया। जो दे दो मैं वो करके दिखा दूंगा, आपके लिए ये टॉय है। मेरे ख्याल से आप पकड़ चुके होगे, बट फिर भी मैंने आपको दिखा दिया ताकि आपको परेशानी महसूस ना हो। मैथमेटिक्स हल्की हल्की, इसलिए मैं कहता हूँ हर चीज मैथमेटिक्स के इर्द गिर्द घूमती है। जिसकी मैथमेटिक्स स्ट्रांग है ना, उसकी प्रोग्रामिंग तो चुटकी बजा के स्ट्रांग हो जाएगी, पता भी नहीं लगना आपको कैसे आ जाएगी, है ना। जिस ये, ये, ये काम करना जानता होगा एक झटके में आंसर कर गया होगा। ये जो बेबी स्टेप्स मैंने, है ना, ये जो बेबी स्टेप्स किए ना तीन, जिसके दिमाग में ये चल रहे थे ना, वो एक झटके में काम कर गया होगा। चलो भाई अब आ गया है ना। हाँ, अब हम अपने आते हैं वापस प्रोग्राम की तरफ। हाँ जी, तो ये तो हमने चलो लिख लिया था, ये हमारा टेम्पलेट था ही, इसी में बस कुछ कुछ चेंजेस करके अपनी हाइट वगैरह निकालेंगे। देखो भाई, अगर पी नल होगा तो रिटर्न जीरो करना ही करना है भाई, ऑफ कोर्स। आप पहले तो ये बात मुझे कुछ जरा समझाओ, रूट है one plus max of left sub tree plus comma right sub tree, दोनों में से मैक्सिमम निकाले, वन प्लस कर लिया, हमारी ट्री की हाइट आ चुकी है। टर्मिनेशन कंडीशन क्या होगी रिकर्सिव प्रोग्राम में? सबसे वही बेसिक बात होती है टर्मिनेशन कंडीशन। तो सीधी सी बात है भाई, अगर आपके पास कुछ है ही नहीं, ऑफकोर्स जीरो रिटर्न होगा, हवा है तो जीरो रिटर्न होना है। अगर खाली रूट नोड, अभी मैंने समझाया था रूट नोड की हाइट कितनी आई थी, खाली रूट और कुछ भी नहीं है तो हाइट जीरो आई थी। बस ये चीज आपके दिमाग में है तो आपके पास आंसर आ जाएगा। यही दो टर्मिनेशन कंडीशन बन जाएंगी और वो बाय चांस हमने यहाँ पे लिखी हुई है। तो आप सीधा क्या बोलोगे, P is equal to null return zero, L से पी का left is equal to null, N N P का right is equal to null return zero. तो बेसिक बात क्या है, ये लीफ की कहानी है, है ना, ये लीफ की कहानी है। तो लीफ की हाइट बेटा ऑफकोर्स जीरो होती है, क्यों? क्योंकि ना तो उसका लेफ्ट साइड है ना ही कोई राइट साइड है। तो वही आपको निशानी समझ में आ गई होगी। अगर पी नल है तो रिटर्न जीरो करना है, भाई कुछ है ही नहीं, हवा है तो रिटर्न जीरो होना ही होना है। और अगर लीफ नोड है तो भी रिटर्न जीरो होना है। और अगर हमारे पास लीफ नोड नहीं है तो हमारे को क्या करना है, one plus, uh, height of, uh, left sub tree plus height of right, uh, right sub tree. हुआ ही पड़ा है, खत्म है कहानी बेटा, खत्म है कहानी। और यहाँ पे मैक्स लिखना है, सॉरी प्लस वगैरह का चक्कर खत्म करो, मैक्स, मैक्स लिखना है बस, है ना। तो ये एनएल की बजाय एच लिख देते हैं हम, हाइट, हाइट के लिए एच लिख देते हैं, इंट एच, ठीक है। तो मैक्स ऑफ इन दोनों का निकालना है आपको मैक्स।
ठीक है जी, बीच में डाल देना है कॉमा, यहाँ पे लिख देना है मैक्स। मैक्स फ़ंक्शन अगर तुम मेरे से बनवाओगे तो मेरे पर बहुत बड़ा जुल्म हो जाएगा बेटा। मैक्स फ़ंक्शन तो बनाना आता है, if a greater than b return a else return b, फालतू की बात है। मैक्स तो बना ही लोगे अपने आप, मैक्सिमम फ़ंक्शन, ठीक है, वो कुछ नहीं है, है ना। मतलब मेन बात मेरे को ये समझानी है, उसमें कहीं लूप वगैरह कुछ नहीं आती, बस सीधा है if if a greater than b return a else return b, simple है एकदम, है ना। तो यहाँ से जो भी मैक्सिमम होगा वो निकाल लेंगे, तो एक मैक्स फ़ंक्शन बना लेना, वो रिटर्न करवा देगा तुम्हारा, है ना। लिखना चाहते हो तो लो यार, एक मिनट लगेगा, int max int a comma int b, ठीक है। अब आप क्या बोलोगे, if a greater than b return a else return b, ठीक है जी। तो जो भी होगा ये मैक्स फ़ंक्शन के थ्रू आपने करा होगा, तो ये इधर ये इधर आता जाएगा। अच्छा, और यहाँ पे बेटा एच एच ज़रूर लिखना, नहीं तो फिर वही बात आप फंस जाओगे, है ना। ऑफ कोर्स ये पी लेफ़्ट पी राइट से थोड़ी करना है, एच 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 कॉल करना है ना, रिकर्सिव है ना। हाँ जी, तो H H P left comma H P right, है ना। तो जो भी एच आपका रिटर्न करवाएगा वो ले आना, ठीक है। चला के दिखा देता हूँ, पता लग जाएगा, कुछ भी नहीं है बेटा। अगर आपको ये ये टेंशन दे रहा है कि मैक्स फ़ंक्शन के अंदर आपने एच फ़ंक्शन कर रखा है सर, ये दिक्कत हो रही है, तो भाई एक मिनट लगेगा। आप L is equal to H P left कर लेना, R is equal to H P right कर लेना, और max of L comma R लिख लेना, उसमें क्या टेंशन है, समझ गए हो कि नहीं ना। रिकॉर्डेड सेशन है बेटा, मुझे बोलना पड़ता है। L is equal to H of P left और R is equal to H of P right, है ना। तो ये रिकर्सिव कॉल होगी ना, उसके बाद अब आप लिख देना। तो फिर अब आगे क्या लिखना है, ये वन प्लस है ना। तो अब आप बोल सकते थे return one plus max of L comma R, बस इससे और सिंपल क्या बोलूं, पकड़ गए ना, ठीक है। आपकी इच्छा जैसे मर्जी लिखो, और वैसे भी मैं अभी आपको दिखा देता हूँ, आप टेंशन क्यों लेते हो, ठीक है। मैं चला के दिखाता हूँ ना तो आपको मजा आएगा। तो अब बेसिक बात समझ में आ गई सब लोगों को भाई, लीफ है तो उसकी हाइट जीरो है, वो हमारे को पता है, वो टर्मिनेशन कंडीशन होगी, आगे कहाँ जाए, सिंपल भाषा में बात करो ना एकदम। जब तुम लीफ पे खड़े हो ना तो उसका लेफ्ट नहीं को राइट है, तो आगे जाने की जरूरत नहीं, सीधा बोलो ना रिटर्न जीरो, क्यों? क्योंकि हाइट उसकी जीरो है, खत्म, ठीक है। फिर और नहीं तो फिर ऐसे ऐसे चलाना है हमारे को, बस। चलो अब मैं आपको वही अपने उसी में चला के दिखा देता हूँ जो हमारा चल रहा था, है ना। इसी को ही उठा लेते हैं, इसी में ही फटाफट से प्रूव कर जाएँगे। कॉपी प्रोग्राम तो हमारे पास एक ही ए, ए, एक ही मैंने बना के रखा हुआ है, उसी में ही हम अपना बार बार काम करते चले जा रहे हैं। चलो भाई हटाओ इस सबको।
इसको भी हटाओ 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 हटाओ, सब हटाओ, शुरू हो जाओ भाई फटाफट। अब इस, इसमें क्या ध्यान रखना, फटाफट देख लो। नल है तो रिटर्न जीरो करना है, लेफ्ट राइट दोनों नल है तो जीरो रिटर्न करना है, नहीं तो वन प्लस दिस दिस, ठीक है। तो चलो भाई, तो अब हम क्या करेंगे, वन, अब देखो सबसे पहले यहीं पे यहीं पे खड़े होके बोलो, हाँ भाई क्या ये नल है, ठीक है, सीधा अब माइंड में प्रोग्राम है वो बैठ चुका है ना, प्लीज उसी के हिसाब चलना। क्या ये नल है? नहीं। क्या इसका लेफ्ट राइट दोनों नल है? नहीं। तो फिर क्या करना है, one plus max of dash comma dash, ठीक है जी। अच्छा जी, उसके बाद फिर इधर आ जाएंगे, पहले डैश को सॉल्व करने के लिए लेफ्ट पे आना है, इधर आ जाओ, फिर यहीं पे बोलोगे one plus max of dash comma dash. क्यों जल्दी जल्दी मैंने बोल दिया, सीधा पर यहाँ पे आकर के पहले बोला क्या ये नल है? नहीं। क्या इसका लेफ्ट राइट दोनों नल है? नहीं। तो फिर वन प्लस दिस. अच्छा इधर आ जाओ, फिर ये डैश को सॉल्व करने के चक्कर में लेफ्ट में, हाँ भाई क्या ये नल है? नहीं। क्या इसके लेफ्ट राइट दोनों नल है? यस। तो क्या रिटर्न होगा? जीरो, ठीक है जी। तो यहाँ पे क्या रिटर्न मारा? जीरो। अच्छा जी, अब राइट की तरफ जाएंगे, इधर आ जाएंगे, क्या ये नल है? नहीं। क्या इसका लेफ्ट राइट दोनों नल है? यस। तो क्या रिटर्न मारेगा? जीरो। तो इसने भी इधर क्या रिटर्न कराया? जीरो, ठीक है। तो दोनों के दोनों क्या बैठे? जीरो। तो max of zero zero is zero only, तो one plus zero is zero only. तो इधर क्या रिटर्न हो गया? वन, वन प्लस था ना, ये हमारा रिटर्न हो गया। अब इधर आ गए, यहाँ पे आकर के बोला हाँ भाई क्या ये हमारे पास आ, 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 क्या ये नल है, है ना, कि अब राइट वाले डैश को सॉल्व करना था ना, इधर आ गए, क्या ये नल है? नहीं। क्या इसका लेफ्ट राइट दोनों नल है? नहीं। तो फिर क्या बोलना है, one plus max of this plus this, left plus right, left की तरफ आए, इधर आए, हाँ जी क्या ये नल है? नहीं। क्या इसके लेफ्ट राइट दोनों नल है? यस। तो क्या रिटर्न करवाएगा? जीरो। तो लो जी, इसने क्या रिटर्न करवाया? जीरो। अब इधर आ गए, राइट की तरफ आए, क्या ये नल है? हाँ जी बिल्कुल नल है, तो जीरो रिटर्न मारेगा। लो जी मैंने जीरो रिटर्न कर दिया। तो अल्टीमेटली क्या आया? One plus max of zero comma zero is zero only, तो one plus zero that is one, तो क्या रिटर्न हुआ? वन। तो अब क्या बोलोगे, one plus max of one comma one is one only, तो one plus one that is two, तो अल्टीमेटली रूट की हाइट कितनी रिटर्न होगी बेटा? टू रिटर्न होगी, और वही हमारी हाइट ऑफ ट्री होगी। आप चेक कर सकते हो बेटा, दो हाइट है इस ट्री की, देख पा रहे हो क्या नहीं? आराम से, बस वही बात खत्म होगी, ठीक है जी। तो मेरे ख्याल से और ज्यादा मुझे बोलने की जरूरत नहीं है, आप बहुत अच्छे से पकड़ गए होगे हमने क्या काम किया है। करो भी शाबाश, नोट डाउन, ठीक है। तो इसको मैं थोड़ा सा या तो नीचे कर देता हूँ, है ना। अच्छा ये कहाँ से हिल गया भाई? हाँ इधर कर देते हैं ताकि एक स्क्रीन पे तुम्हारे को नजर आ जाएगा और तुम आराम से नोट डाउन कर पाओगे। कर लो भाई नोट डाउन। हाइट का प्रोग्राम बहुत इजी, बहुत आराम से आप पकड़ चुके थे। एक बार और बोल देता हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। रूट था उसका left sub tree, right sub tree, left sub tree की हाइट निकालो, राइट सब ट्री की हाइट निकालो, वन प्लस मैक्स कर दो, दोनों का काम खत्म। यही बेसिक डेफिनेशन अगर तुम्हारे दिमाग में थी तो आप एक झटके में हाइट निकाल गए होगे। चलो भाई हो गया जी नोट डाउन, आओ आगे। अब वही घिसी पिटी बातें आएँगी फालतू की, है ना। एनालिसिस करवाना चाहते हो ना कर दो बेटा, ये सर मत कराओ, सब तो अभी कराया है, ये तो फॉर्मेट है, उसी में तो लिखा है, क्या है, बस अभी तक यही तो फॉर्मेट चल रहा था। यहाँ पे बस one plus, left plus, plus right कर रहे थे, अब दोनों का मैक्स कर रहा हूँ, क्या फर्क पड़ जाएगा बेटा। एडिशन कर लो, मैक्स निकाल लो, सब्ट्रैक्शन कर लो, जो तुम्हारा मन कर रहा है वो कर लो, क्या फर्क पड़ता है, काम वही है, ठीक है। तो अब आप ऐसे चलो फिर भी बोलना चाहते हो तो चलो चंद शब्द मैं आपके लिए बोल देता हूँ। इस रूट पे, इस नोड पे खड़े थे आप, हाँ जी देखा क्या ये नल है, क्या इसका लेफ्ट राइट नल है, एंड सो कांस्टेंट टाइम लगाया, कांस्टेंट टाइम लगाने के बाद फिर आप इधर आ गए, मतलब एक बार विजिट कर लिया आपने इस नोड को, फिर इधर आ गए, है ना, फिर इस, इस पे, इस पे वही काम करा हमने, कांस्टेंट टाइम लगाया, फिर इधर आ गए, इस पे कांस्टेंट टाइम लगा, इसने रिटर्न मरवा दिया, ठीक है, फिर इधर, इधर आ गए, है ना, और मतलब दूसरी बारी आ चुके हैं, फिर यहाँ पे फिर तीसरी बारी आएँगे, तो ये लीफ नोड थी एक बार विजिट हुआ, ये भी लीफ नोड एक बार विजिट हुआ, ये हमारे पास तीन बार विजिट हुई क्योंकि इसके दो चाइल्ड थे, है ना, फिर फाइनली ये भी तीन बारी होगी एंड सो ऑन। प्लीज बिल्कुल कॉपी पेस्ट है, मेरे ख्याल से मुझे बोलने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। थीटा एंड कॉम्प्लेक्सिटी आएगी एवरी केस, ठीक है। तो अगर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी मेरे को बोलनी नहीं चाहिए, सेम टू सेम कहानी है, और रिकरेंस रिलेशन एंड सो ऑन सब कुछ वही अपना लिख डालना अपने हिसाब से। तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या आएगी, theta of n every case, best case worst case average case, ठीक है। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी एक्स्ट्रा स्पेस बिल्कुल वही सेम टू सेम घिसी पिटी कहानी है, है ना। एक्स्ट्रा स्पेस अगर आप बात करोगे, एक्स्ट्रा सिर्फ एक्स्ट्रा की मैं बात कर रहा हूँ, बेस्ट केस में कितना आएगा, थीटा लॉग एन, जब बिल्कुल आधे आधे में बटा होगा, और एवरेज केस में भी वही थीटा लॉग एन, प्रूव किया था मैंने लास्ट लेक्चर में, सारा आपको याद आ रहा होगा। और वर्स्ट केस में कितना आएगा, थीटा ऑफ एन। मेरे ख्याल से सेम टू सेम सब कुछ है, नोट डाउन करो, आ रहा हूं मैं आगे, हो गया जी, ठीक है। वही घिसी पिटी बातें हैं, मजा बस यही है ना, मजा सबसे बड़ा आप ये बात करो कि बस ये, ये, ये सेम टू सेम यहाँ पे जीरो के बजाय जो मन, मर्जी रिटर्न करवा लो, और यहाँ पे आपने अभी क्या किया है, वन प्लस, पहले हम क्या कर रहे थे, कुछ कुछ एडिशन करवा रहे थे, है ना, वो एडिशन बंद होगी, इसके बजाय मैक्स फंक्शन आ गया। भाई मैक्स फंक्शन ने भी तो कांस्टेंट टाइम लेना ना, मजा ये है, मैक्स फंक्शन ने भी कांस्टेंट टाइम लेना है। हाँ, अगर यहाँ पे कोई ऐसा फंक्शन होता जो कि लूप लगा के बैठा था, थीटा एंड टाइम खर्च कर रहा होता, तो सारा सिनेरियो मेरा बदल जाता। कोई बात नहीं, हम ऐसे प्रोग्राम भी आगे देखेंगे, टेंशन मत लो, है ना, वो हमारी जिम्मेवारी है, सारा आपको क्लियर करना है एंड सो ऑन, वो मैं देखूँगा आराम से, आगे जब आएँगे प्रोग्राम ऐसे भी कराऊँगा। बट बेसिक आइडिया आपको समझ में आ चुका है, यहाँ पे भी वही कहानी कांस्टेंट टाइम है, बस खत्म, और ज्यादा मुझे बोलने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। चलो भाई ठीक है जी, तो बिल्कुल वही सब है। अब आगे आ जाओ, how to verify given binary tree strict और नॉट, ये हमारे को वेरीफाई करना है। अब ये ध्यान रखना बेटा, हर किताब की अलग अलग डेफिनेशंस होती हैं, है ना, तो उसके पीछे आपको परेशान नहीं होना कि हाँ सर हमने क्या करना है कैसे करना है, बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी। पेपर में सवाल जब भी आएगा तो उसकी डेफिनेशन साथ देगा आप तुम्हारे को, ठीक है। तो how to verify given binary strict और नॉट, मैं स्ट्रिक्ट किस हिसाब से मानता हूँ, मैंने लिखा हुआ है एवरी नोड हैज इधर जीरो चाइल्ड और टू चाइल्ड। अगर हर एक नोड के जीरो या दो चाइल्ड होंगे तो मैं उसको स्ट्रिक्ट binary ट्री कहूँगा, डेट्स इट। और अलग-अलग स्टैंडर्ड किताबों के अलग-अलग डेफिनेशन है, क्यों? क्योंकि अपनी मर्जी से सब ऑथर्स चलते हैं, इसमें कोई स्टैंडर्ड बातें तो है नहीं, ठीक है। तो बिल्कुल टेंशन मत लेना, जब भी strict binary tree, complete binary tree, इस तरह के क्वेश्चंस आएँगे पेपर में तो आपको वो डेफिनेशन साथ में जरूर देंगे, बस सिंपल बात है, ठीक है। चलो अब स्ट्रिक्ट के लिए हमने क्या बोला है, एवरी नोड हैज इधर जीरो चाइल्ड और टू चाइल्ड, ये आपको वेरीफाई करना है, वेरीफाई करना है, how to verify.
बताओ कैसे वेरीफाई करो? वेरीफाई मतलब आप, आपके प्रोग्राम को रिटर्न करना है तो ज़ीरो या वन। ज़ीरो का प्रोग्राम रिटर्न करेगा, ज़ीरो रिटर्न करेगा, रिटर्न ज़ीरो अगर वो कंप्लीट नहीं है तो not complete, sorry not strict, strict sorry strict मैं बोल रहा हूँ उसको, नॉट स्ट्रिक्ट. और रिटर्न वन कब करना है? जब तुम्हारे को क्या लगता है वो स्ट्रिक्ट है, ठीक है। आई होप आप समझ पा रहे होंगे। चलो भाई शुरू हो जाओ फटाफट। कैसे कैसे चेकिंग करेंगे? बहुत ईजी है। हर एक नोड क्या तो ज़ीरो चाइल्ड दो चाइल्ड होनी चाहिए, है ना। जैसे सपोज कर लो मैंने आपको एक ये ट्री दिखाया, बोलो क्या स्ट्रिक्ट है? बोलोगे नहीं। क्यों? क्योंकि इस नोड के एक चाइल्ड कैसे आ गया भाई? मैंने बोला तो ज़ीरो चाइल्ड या दो चाइल्ड, ठीक है ना। अच्छा जी, क्या ये स्ट्रिक्ट है? बिल्कुल ये स्ट्रिक्ट है जी, है ना। हर एक नोड क्या तो दो चाइल्ड है या एक चाइल्ड है, सॉरी या तो दो चाइल्ड है या ज़ीरो चाइल्ड है, ज़ीरो या दो, ज़ीरो या दो, बस, ठीक है। अच्छा, और क्या ये स्ट्रिक्ट है हमारा? हाँ जी बिल्कुल, हर एक नोड के या तो दो चाइल्ड है या ज़ीरो चाइल्ड है, ठीक है। और अगर मैं ये बनाऊँ तो क्या ये स्ट्रिक्ट है? बिल्कुल, कोई मना ही नहीं है, हर एक के ज़ीरो चाइल्ड या दो चाइल्ड। अच्छा ये हटा दो चलो बीच में से, ये लो, ये आप स्ट्रिक्ट है? नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। क्यों? क्यों? क्योंकि इस नोड का एक चाइल्ड कैसे हो गया? ये वेरीफाई करना है आपको बस, ठीक है। बताओ भाई कैसे वेरीफाई कैसे करके आओगे, है ना, कैसे वेरीफाई करके आओगे? वही बिल्कुल टॉप लेवल डोमेन के हिसाब से सोचो, बिल्कुल टॉप लेवल सोचो, उसके बाद आगे कहानी खत्म हो जाएगी। वो डोमेन वर्ड वहाँ से आ गया, टॉप लेवल डोमेन, वो कंप्यूटर नेटवर्क से हम करते थे ना, ट्री बनाया करते थे डीएनएस में, ठीक है। खैर चलो, तो जो भी है मतलब टॉप लेवल की बात करो बस, बाकी नीचे छोड़ दो सारा, है ना, सिर्फ ऊपर ऊपर लेवल की बात करो। तो क्या होगा भाई, जैसे ये रूट होगी, ये उसका लेफ्ट सब ट्री, ये राइट सब ट्री, एलएसटी और आरएसटी, ठीक है ना। अच्छा जी, अब आपको देखना क्या है भाई, अगर एलएसटी हमारा कंप्लीट निकला, आरएसटी भी हमारा कंप्लीट निकला, तो फिर हम बोल देंगे कि हाँ जी रूट के दो दो थे तो वो भी कंप्लीट हो जाएगा। तो क्या करना है डायरेक्टली इनडायरेक्टली, इस वाले ने भी रिटर्न वन मारा हो, क्योंकि मैंने बोला था रिटर्न वन का मतलब स्ट्रिक्ट, और इसने भी रिटर्न वन मारा हो, मतलब दोनों ने वन वन दिया हो, और दोनों ने दिया हो तभी हमने यहाँ से रूट की तरफ से हमारे को बोला ना, दोनों ने दिया मतलब एंड की सेंस आ रही है, वन एंड वन, तब हम बोलेंगे यहाँ पे खत्म, बस अब कुछ बचा ही नहीं, अब कुछ बचा ही नहीं। अब मैं लिख डालूँगा बड़े आराम से, और वही घिसी पिटे वही बातें हैं कि अगर आप, चलो मैं वही टेम्पलेट पीछे से उठा करके लाता हूँ ना, ये चलो चलो यही बात करता हूँ मैं आपके साथ। आप मुझे जरा ये समझाओ बेटा आराम से, मेरे को जरा बस एक बात छोटी सी समझा दो, यहाँ पे टर्मिनेशन कंडीशन क्या होगी? बस सीधी सी बात है, अगर कुछ है ही नहीं, ट्री में कुछ है ही नहीं, तो मैं चेक किसके करूँगा? तो कंफर्म है, अगर पी इटसेल्फ नल आ गया, अगर p is equal to null आ गया, तो फिर इसका मतलब क्या, कुछ है नहीं चेकिंग करने के लिए, तो उसमें क्या रिटर्न करवाना होगा? प्लीज ध्यान रखना रिटर्न वन। आपको लग रहा है कि सर हवा है, कुछ है नहीं, चेक कर रहे हैं, तो फिर वो स्ट्रिक्ट कैसे हुआ? बेटा अगर स्ट्रिक्ट नहीं है तो मेरे को जरा कोई नोड दिखाओ जिसका एक चाइल्ड हो, है ही नहीं जब कोई नोड नहीं है तो मैं चेक किसको करूँ? तो बिल्कुल हवा है, तो इसलिए ध्यान रखना p is equal to null में रिटर्न वन होगा, ये टर्मिनेशन कंडीशन में आएगा हमारे पास, ठीक है। अगर कुछ है ही नहीं तो रिटर्न वन होना है। क्यों? कॉमन सेंस से सोचो, बिल्कुल कॉमन सेंस है, मेरे को कोई ज्यादा टेंशन नहीं है। आप बस मुझे इतना बताओ, मैंने क्या कहा, हर एक नोड के जीरो चाइल्ड या दो चाइल्ड होने चाहिए, तो स्ट्रिक्ट कब नहीं होगा? जब किसी नोड का एक चाइल्ड निकल आया। तो आप मेरे को अगर लगता है कि ये सर आपकी स्टेटमेंट गलत है, p is equal to null में रिटर्न वन नहीं होना चाहिए, रिटर्न जीरो होना चाहिए, आपकी स्टेटमेंट गलत है, अगर आप, आपको लग रहा है कि मेरी स्टेटमेंट गलत है, तो आप मुझे कोई ऐसे नोड दिखाओ जिसका एक चाइल्ड हो, बस मैं मान जाऊँगा। भाई तुम्हारे पास कोई नोड नहीं तो तुम चेकिंग किसकी करोगे? तो बस वही बात खत्म है, ट्रिवियली ट्रू है, ध्यान रखना। पी इक्वल टू नल में ट्रिवियली ट्रू है। अच्छा, उसके बाद फिर अब वही बात लीफ नोड आएगी अगर, उसका ना तो लेफ्ट ना ही राइट है, तो वही बात खत्म है बेटा, वो भी कंफर्म है, ट्रू देगा। क्यों? क्योंकि मैंने क्या कहा था, तो जीरो चाइल्ड या टू चाइल्ड, तो लीफ के जीरो चाइल्ड है, वही पे बात खत्म है, तो उसने तो वन देना ही देना है। तो लीफ ने भी वन रिटर्न कराना है, पी इज इक्वल टू नल अगर कुछ हवा है कुछ भी नहीं तो उसने भी रिटर्न वन कराना है, नहीं तो फिर अगर चाइल्ड होंगे, नोड के चाइल्ड होंगे, तो फिर आपको वही करना पड़ेगा, यही कहानी लेफ्ट सब ट्री और राइट सब ट्री की कहानी। बस अगर आपको ये समझ में आ चुका है, अब मैं प्रोग्राम एक झटके में लिख जाऊंगा, आपको एक परसेंट की भी दिक्कत नहीं आएगी। और ये इसलिए मैं बार-बार बहुत सारे क्वेश्चंस करा रहा हूँ क्योंकि आपके माइंड में चीजें फिट होनी चाहिए बस, ठीक है। चलो अभी शुरू हो जाओ। तो वही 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 लिया ना टेम्पलेट, है ना, थोड़ा टाइम बच जाएगा बेटा, है ना, हमारा थोड़ा सा टाइम बच जाएगा। इसी की कॉपी बना लेते हैं या तो और पीछे से ले आते हैं, यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत है तो जहाँ साफ सुथरा लिखा हुआ हो, साफ सुथरा कहीं है ही नहीं। <laughs> साफ सुथरा आप बेटा मेरे से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, ठीक है। आप मेरी नॉलेज को देखा करो, मेरी राइटिंग को मत देखना। मेरी राइटिंग को देखोगे तो क्या ही लगेगा आपको कि एक्चुअली मैं स्कूल में पढ़ता नहीं था ना, अगर स्कूल में पढ़ता होता तो फिर आ, मेरी राइटिंग कुछ बहुत अच्छी होती और आपको भी देख के लगता कि हाँ भाई अच्छा है सब कुछ, पर क्या किया जाए, <laughs> पढ़ता ही नहीं था तो क्या करें, है ना। चलो खैर छोड़ो, आओ भाई आओ वापस अपनी बात पे आओ। हाँ जी, तो इफ uh, हमने वही एस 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 लिख देते, ठीक है, strict S B T, strict binary tree, S B T लिख देते हैं, strict binary tree S B T, int S B T, ठीक है जी। चलो बोलो भाई, तो अगर पी नल होगा तो क्या रिटर्न कराना है, वन, है ना, हवा है भाई, रिटर्न वन। अगर आपको लगता है कि हवा हमारा बाइनरी ट्री नहीं है, स्ट्रिक्ट बाइनरी ट्री नहीं है, तो बेटा फिर वही बात उठेगी, आप मेरे को कोई नोट दिखाओ। चलो, तो वैसे तो खैर आपको पता होना चाहिए कि ट्री में कम से कम एक नोड तो होनी चाहिए, बिना नोड के ट्री बनता भी नहीं है, लेकिन हमारा रिकर्सिव प्रोग्राम है इसलिए हम थोड़ा सा इमेजिनेशन के हिसाब से चल रहे हैं। हमारे को वन रिटर्न कराना बहुत बड़ी मजबूरी है, नहीं कराओगे तो बेटा सारा प्रोग्राम गलत हो जाएगा। और ऑफकोर्स आपको पता भी होना चाहिए कि कॉमन सेंस से आप समझ पा रहे होगे कि हवा है कुछ है ही नहीं, हम तो टेस्टिंग कर रहे हैं ना, तो आप क्या बोलोगे कि जब कुछ है ही नहीं तो रिटर्न वन कराएंगे, क्योंकि रिटर्न जीरो तब होगा जब किसी नोड का एक चाइल्ड निकले, तब मैं बोलूंगा। हाँ जी, तो क्या होना है भाई, रिटर्न होना वन। अच्छा जी, पी का लेफ्ट एंड पी का right is equal to null, तो भी रिटर्न वन होना है। और फिर एल्स में आकर के अब देखो मजे की बात क्या है ना, रिटर्न रिटर्न चल रहा है तो ठीक है ना भाई, है ना, मतलब आ, आप सिंपल इफ से भी चला सकते थे काम, मैं सिंपल इफ से दिखाता हूँ आपको, थोड़ा और अच्छा लगेगा। If P is equal to null return one, बस। तो इफ ये इफ कब चला होगा बेटा, जब ऊपर वाला फेल हुआ होगा तब, क्योंकि अगर ऊपर वाला पास होगा तो सीधा रिटर्न आप वन कर चुके हो, नीचे कंट्रोल कभी आना ही नहीं है, सिंपल है। हाँ जी, तो इफ ये हो गया। अच्छा जी, अच्छा जी, उसके बाद फिर अब हम क्या कहेंगे कि अगर नहीं नहीं तो क्या होगा, आ, हम ये ये करेंगे ना लेफ्ट और राइट, है ना। तो अब आप क्या करोगे एल्स में या इसी इसी में ही, चलो मैं एक बार पहले लिखता हूँ। रिटर्न हमारे को क्या करवाना है, लेफ्ट सब ट्री और राइट सब ट्री, है ना। तो लेफ्ट सब ट्री या ये लेफ्ट सब ट्री के लिए वो एसबीटी कॉल करना पड़ेगा ना, एसबीटी एसबीटी रिकर्सिव कॉल आएगी ना, एसबीटी एसबीटी रूट लेफ्ट या पी लेफ्ट, पी पी चल रहा है तो P left and and SBT P right, ठीक है। अच्छा जी, ये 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 कब होना है भाई, ये कब होना है, जब ये कब होगा, जब हमारे पास एक नोड के दो चाइल्ड हैं और दोनों की तरफ से हमारे को देखना होगा। अगर बाय चांस किसी नोड का एक ही चाइल्ड निकला, उसमें तो हमारे को वहीं पे काटा मार के भागना है ना, तो हम सीधा जीरो रिटर्न करवाएंगे, प्लीज ध्यान रखना, डायरेक्ट जीरो रिटर्न होगा। मैं ये चीज शायद मैंने पीछे बोली नहीं थी, बट आप अपने आप से समझ पा रहे होगे भाई। रूट के अगर दो दो ट्री है, लेफ्ट भी है और राइट भी है, तो लेफ्ट है राइट है तब हम वन एंड वन करके सीधा कर रहे हैं। लेकिन अगर रूट का बाय चांस होता ही एक तरफ चाइल्ड्स होते हैं दूसरी तरफ होते ही ना, तो फिर तो बेटा आप अगर आपके प्रोग्राम के हिसाब से चलोगे p is equal to null में आपने रिटर्न वन करा रखा था, तो वो तो फिर वन रिटर्न करा के हम फंस जाते, बहुत बड़े बुरे तरीके से फंस जाते हैं, है ना। तो अगर किसी का एक नोड होगा, एक ही एक तरफ चाइल्ड होंगे दूसरी तरफ चाइल्ड ही नहीं है, पहले काटा मारना है, तो सीधा ही रिटर्न आपको क्या करवाना है, जीरो करवाना है। मैं भी समझाऊंगा, अगर आपको समझ में आए तो अच्छी बात है, नहीं समझ आए तो अभी प्रोग्राम चलाऊंगा ना तो आपको समझ में आ जाएगा, अभी ज्यादा टेंशन मत पालो। हाँ जी, तो हमारे को यहाँ पे चेकिंग करनी चाहिए थी बेटा। इफ में क्या लिखना चाहिए था, if P left is not equal to null and and P right is not equal to null, ये दोनों नल नहीं है तब ये काम होगा, नहीं तो नहीं तो सीधा क्या रिटर्न होना चाहिए था, जीरो। तो मैं डायरेक्टली नीचे लिख दूंगा रिटर्न जीरो, बस डायरेक्ट नीचे से रिटर्न जीरो लिखना। इससे क्या मजा आएगा, अगर आप रिकर्शन इमेजिन कर पा रहे तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो अभी चला के दिखाऊंगा, टेंशन मत लो, उसमें सारी क्लैरिटी आ जाएगी। ये रिटर्न जीरो पे कब कंट्रोल आएगा, जब ये नहीं चला, ठीक है, ये नहीं चला तब यहाँ पे कंट्रोल आना, नहीं तो यहाँ पे आने का कोई मतलब ही नहीं है। जैसे यहाँ पे देखो ना, रिटर्न वन हो गया तो फिर हम नीचे आने नहीं है कभी भी, बिल्कुल वही चीज है। रिटर्न एक बार हो गया तो फिर दोबारा क्यों आएंगे हम इसमें, खत्म हो जाएगी वही बात, ठीक है। तो ये रिटर्न जीरो कब होगा, जब ये वाली कंडीशन, मतलब ये भी फेल है, मतलब हवा भी नहीं है और लीफ नोड भी नहीं है और मतलब दोनों तरफ चाइल्ड भी नहीं है, तो इसका मतलब क्या है भाई, ये तो कुछ है ही नहीं, तो सीधा वहां से रिटर्न हम जीरो मारेंगे, ठीक है। मतलब एक एक चाइल्ड है, कुछ है नहीं, मतलब एक चाइल्ड है नोड का। तो जैसे ही एक नोड का एक चाइल्ड होगा, हम इमीडिएटली काटा मार के भागेंगे वहां पे, ठीक है। चलो मैं जितना मर्जी बोलूं ऐसे समझ नहीं आएगा बेटा, मैं आपको सीधा दिखाता हूं अपने जो हमारा वो था, ये ये जो डायग्राम हम बना के बैठे हुए हैं उसी को लेकर के आता हूँ, वही आपको समझाता हूँ, तब आपको असली मजा आएगा कि हाँ भाई क्या चल रहा है यहाँ पे। मारो कॉपी, आ जाओ भाई आ जाओ फटाफट, ये हो गया जी पेस्ट।
कहाँ करें इसको, ऊपर छोड़ दें, चलो यहीं कर देता हूँ, ठीक है, यहाँ कर देता हूँ। लो भाई, जब तक वेरीफाई नहीं कराऊँगा तब तक मजा नहीं आएगा ना भाई आप लोगों को, है ना। वेरीफाई तो करें ना फटाफट, हटाओ सब कुछ, सब कुछ क्लियर करो। अभी दो मिनट में बस आपको सारी क्लैरिटी आ जाएगी। हाँ भाई, अपने पहले तो प्रोग्राम दिमाग में क्या है भाई, नल है तो रिटर्न वन करना है, अगर लीफ नोड है तो भी रिटर्न वन करना है, मतलब दोनों तरफ नल है तो भी आपको रिटर्न वन करना है, और दोनों तरफ नल नहीं है मतलब दोनों तरफ नोड्स हैं तब आपको एसबीटी ये ये फंक्शन कॉल होनी है, ठीक है। चलो भाई शुरू हो जाओ फटाफट। हाँ जी, तो ये रूट पे आए, क्या ये नल है? नहीं। क्या इसके लेफ्ट राइट दोनों नल है? नहीं। क्या इसके दोनों तरफ चाइल्ड है? हाँ जी, तो ये दोनों तरफ चाइल्ड वाली बात यहाँ से पता लगती है। If P is left is not not equal to null and and P right is not equal to null. P left भी नल नहीं है, पी राइट भी नल नहीं है, दोनों तरफ है। तो अब आपका यहाँ पे कॉल होगा ये वाला SBT left and SBT right, ठीक है जी। तो चलो जी ठीक है, तो लेफ्ट एंड एंड ये राइट, समझ गए हो। तो लेफ्ट था तो लेफ्ट की तरफ आ गया। अब यहाँ पे मैं बोलूंगा, है ना, यहाँ पे मैं अब वही कहानी बोलूंगा फटाफट से। हाँ जी, क्या ये नल है? नहीं। क्या इसके लेफ्ट राइट दोनों नल है? नहीं। तो फिर क्या इसके लेफ्ट राइट दोनों नल नहीं है ना? हाँ बिल्कुल वही कहानी, ये वाले दोनों नल नहीं है, तो आपको वही काम करना है, लेफ्ट एंड एंड राइट। इधर आ गया भाई। हाँ जी, बोला क्या ये नल है? नहीं। क्या इसके लेफ्ट राइट दोनों नल है? हाँ दोनों नल है, तो क्या रिटर्न करवाएगा? वन। लो जी, इसने रिटर्न करवाया वन। फिर मैं राइट वाली तरफ आया, यहाँ पे आकर के इस तरफ आ गया, यहाँ बोला क्या ये नल है? नहीं। क्या इसके लेफ्ट राइट दोनों नल है? हाँ। इसने क्या रिटर्न कराया? वन। तो वन एंड वन क्या रिटर्न हुआ? वन। तो ऊपर क्या भेजा मैंने? वन। अब राइट वाला डैश था तो राइट की तरफ आ गया। अब यहाँ पे आकर के अब यहाँ ध्यान देखना, यहाँ मजा आ जाएगा। बोलो भाई, ये बोलेगा क्या ये नल है? नहीं। क्या इसके लेफ्ट राइट दोनों नल है? नहीं। तो क्या इसके लेफ्ट राइट दोनों तरफ चाइल्ड है? ये देखो ना ध्यान से, P left is not equal to null and P right is not equal to null. नहीं, पी लेफ्ट तो हमारा नॉट नल है, बट पी राइट हमारा नल है, पी राइट में नल है, तो बस ये वाला भी नहीं चलेगा। और नीचे आकर के क्या रिटर्न हो जाएगा? जीरो। आ गया मजा। तो इसने सीधा क्या रिटर्न मारा? जीरो। तो आप क्या बोलोगे? One and zero is zero. तो रूट से क्या रिटर्न हुआ? जीरो। और ये हमारे को चाहिए था, ये भाई कंप्लीट, ये हमारा स्ट्रिक्ट binary ट्री नहीं था। अच्छे से पकड़ में आ गया ना, ठीक है। अब एक, एक ऐसा एग्जांपल दिखा देता हूं जहां पे आएगा, है ना, जहां पे स्ट्रिक्ट आता होगा। एक छोटा सा वो एग्जांपल देख लो, क्या जी। लो जी, एक छोटा सा ये दिखा देता हूं, फिर थोड़ा सा और आगे बढ़ जाऊंगा। बोलो भाई फटाफट, क्या ये नल है? नहीं। क्या ये, क्या इसके लेफ्ट राइट दोनों नल है? नहीं भाई, दोनों तरफ चाइल्ड है इसके। अच्छा जी, फिर अब आपने क्या करा, ये ये देखा क्या दोनों तरफ चाइल्ड है इसके? हाँ जी बिल्कुल है ना, क्योंकि P left is not equal to null and P right is not equal to null. या लेफ्ट राइट होगा पूरा, मैं ढंग से नहीं लिख रहा हूँ, प्लीज आप समझ पा रहे हो कि दोनों तरफ चाइल्ड है तो लेफ्ट राइट दोनों हैं। हाँ जी, तो अब क्या करना है, SBT left and SBT right, तो दिस एंड एंड दिस, अब लेफ्ट में आ गया, इधर आकर के बोला हाँ जी इसके दो चाइल्ड है ना, बस अब टेंशन खत्म करो, एंड एंड डैश। इधर आ गया, क्या इसके दो चाइल्ड है ना, हाँ जी, तो क्या एंड एंड डैश। इधर आ गया, क्या इसका एक भी चाइल्ड नहीं है, नहीं, मतलब वो लीफ है, ठीक है जी, इसने क्या रिटर्न मारा वन, ये लीफ है ना जी, ठीक है, जिसने क्या रिटर्न मारा वन, तो वन एंड वन इज वन, तो ऊपर क्या गया जी वन, तो लेफ्ट वाली तरफ आ गया वन, ठीक है। अब ये राइट की तरफ गया, इधर आया, क्या ये, ये तो खुद ही लीफ है, है ना, तो इस, इसका क्या ये नल है, नहीं, क्या इसके लेफ्ट साइड दोनों नल है, हाँ, तो इसने क्या रिटर्न मारा वन, लो जी यहाँ वन रिटर्न हो गया। अच्छा जी, अब वन एंड वन इज वन, तो लो जी यहाँ पे क्या रिटर्न हो गया वन। समझ पा रहे होगे आप लोग। इधर आ गए, हाँ जी, क्या ये नल है, नहीं, इसके दो चाइल्ड है ना, बस खत्म करो, फालतू की बातें मत करो, दोनों नल है ना, मतलब सॉरी इसके दोनों लेफ्ट चाइल्ड है, दोनों लेफ्ट साइड दोनों चाइल्ड है ना, हाँ जी ठीक है जी, तो डैश एंड एंड डैश का होगा, ठीक है। इधर आ गए, हाँ जी ये लीफ है, हाँ जी ठीक है जी, तो इसने क्या रिटर्न मारना है वन, ये लीफ है ना, हाँ जी ठीक है, इसने क्या रिटर्न मारना है वन, तो वन एंड वन इज वन, तो ठीक है जी, इसने क्या इधर ऊपर रिटर्न मारा वन, तो finally one and one is one, तो रूट क्या रिटर्न मारेगी वन, और ये हमारे को चाहिए था, तो वन रिटर्न हो गया, तो ये कंप्लीट binary tree, ये सॉरी स्ट्रिक्ट binary tree हो गया, ठीक है। स्ट्रिक्ट कंप्लीट मैं, मैं भी इंटरचेंज कर पा रहा हूँ, गड़बड़ हो रही है क्योंकि वो डेफिनेशन अलग लेना, प्लीज टेंशन मत लेना, ठीक है। स्ट्रिक्ट के हिसाब से जो हमने डेफिनेशन दी थी उसके हिसाब से मैंने आंसर कर दिया, खत्म करो कहानी, बस ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं, पकड़ में आ गया ना, ठीक है जी। तो आई होप आपको बहुत अच्छे से ये प्रोग्राम समझ में आया होगा, कंट्रोल फ्लो कैसे और क्या चल रहा है, ठीक है। और मजा दूं, एक बहुत प्यारी बात बताता हूँ बेटा, मजा आ जाएगा, सच बता रहा हूँ, दिल खुश हो जाएगा तुम्हारा। देखो आपको याद है ना मैंने आपको शॉर्ट सर्किटिंग का कंसेप्ट बताया था, है ना। शॉर्ट सर्किटिंग में क्या होता था, भाई अगर यही जीरो आ गया तो फिर आगे इस तरफ जाने की जरूरत नहीं है, है ना। तो मैं आपको मजा दिखाता हूँ यहाँ पे कितना ब्यूटीफुल है ये प्रोग्राम, कितना ब्यूटीफुल है, मैं इस तरह दिखाता हूँ तुम्हारे को। देखो बेटा, एक एक रखना रूट, है ना, ये रूट के दोनों तरफ चाइल्ड हो गए, लेफ्ट राइट। लेफ्ट में ना एक गड़बड़ कर देना तुम, ये, ये एक मैंने गड़बड़ कर दी लेफ्ट में, ठीक है, या हाँ चलो ठीक है कोई बात नहीं, ठीक है, ये यहाँ पे गड़बड़ कर दी। अच्छा अब ये बहुत बड़ा बना लेना, ठीक है, अब देखना मजा आएगा तुम्हारे को। रूट थी ना, तो अब आपने क्या बोला, क्या ये नल है, नहीं, क्या इसके लेफ्ट राइट दोनों नल है, नहीं, तो फालतू की बात है, अब आप समझ पा रहे हो प्लीज, है ना, दोनों चाइल्ड, बस ऐसे बोलो, दो चाइल्ड है ना इसके, तो डैश एंड एंड डैश, ठीक है, समझ गए हो, डैश एंड एंड डैश। इधर आ गए, इसके दो चाइल्ड है ना, तो बस इसने क्या बोलना, डैश एंड एंड डैश। इधर आ गए, क्या इसके दो चाइल्ड है ना, हाँ जी, तो क्या बोलना है, डैश एंड एंड डैश। इधर आ गए लीफ है, हाँ जी, इधर आ गए लीफ है, हाँ जी, तो दोनों ने क्या रिटर्न मारा होगा वन, तो वन वन रिटर्न हुआ, तो लेफ्ट वाली तरफ से क्या आ गया वन। अब इधर आ गए, इस नोड पे है, क्या इसके दो चाइल्ड है, नहीं, इसका एक ही चाइल्ड है, तो ये वाला सीधा रिटर्न मारेगा जीरो। चेक करना तो मैं दोबारा चेक करता हूँ, क्या अब यहीं इस नोड पे खड़े होकर बोल रहे हो क्या ये नल है, नहीं, क्या इसके लेफ्ट लेफ्ट राइट दोनों नल है, नहीं, तो इसका अब यहाँ पे देखा क्या इसका लेफ्ट नल, लेफ्ट नल नहीं है और राइट भी नल नहीं होना चाहिए था ना, तो ये तो ठीक है, लेफ्ट नल तो नहीं आया लेकिन राइट तो नल आ गया, तो true and false is false, तो अल्टीमेटली ये भी नहीं चलेगा और सीधा क्या रिटर्न मारेगा जीरो। तो ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं, इसने सीधा क्या रिटर्न मारा जीरो, तो वन एंड जीरो इज जीरो. अब असली मजा, जीरो एंड समथिंग आपको पता जीरो होना ही होना है, ये सारा का सारा बचा गए। कितना ब्यूटीफुल काम हो, सारे तो देखने की भी जरूरत नहीं है, जीरो एंड समथिंग हमारे को पता जीरो आना ही आना है, सीधा रिटर्न मारेगा जीरो, काम खत्म। ये मजा है शॉर्ट सर्किटिंग का।
ठीक है, सारा इतने सारी चेकिंग आप बचा गए। ठीक है, आई होप आप समझ पा रहे हो। शॉर्ट सर्किटिंग का मजा सिर्फ तभी आएगा जब हम एक लाइन में लिख करके बैठेंगे। अगर तुमने कुछ उल्टा पुल्टा काम किया होता तो फिर आप शॉर्ट सर्किटिंग वाला काम ना कर पाते। मतलब इन द सेंस ये देखो भाई, अगर आपने ये लिखा हुआ होता ना, यहाँ पे हमने क्या लिखा है, S B T P left and and S B T P P right, तो आप अगर ऐसे लिख करके बैठे होते से L is equal to S B T क्या है भाई, P left, R is equal to S B T P right, और फिर अब आप क्या बोल देते, return L and and R, ऐसे। मतलब ये एक ही लाइन में जो मैंने लिखा हुआ था रिटर्न स्टेटमेंट पूरी एक लाइन में थी, इसकी बजाय आपने अगर ऐसे काम किया होता तो बेटा शॉर्ट सर्किटिंग काम नहीं आएगी तुम्हारी, खुद से समझ पा रहे होगे। L is equal to S B T P left पूरा का पूरा आप निकाल करके बैठोगे, फिर R is equal to S B T P right, तो फिर पूरा आर वाला निकालोगे और उसके बाद एंड मारोगे। कर पा रहे कि नहीं कर पा रहे इमेजिन कर पा रहे कि नहीं? यही चला के दिखा दूं, उप्स कॉपी करना था। मेरे ख्याल से तो आप पकड़ ही गए होगे, इसमें कोई खास टेक्निकलिटी है नहीं, बट फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है ना। तो अब यहाँ शॉर्ट सर्किटिंग नहीं लगने वाली ना बेटा, आप आराम से समझो, है ना। यहाँ कैसे आप शॉर्ट सर्किटिंग लगाओगे, पूरा प्रोग्राम वैसे तो मुझे लिखना ही पड़ जाएगा, है ना। मेरे ख्याल से वैसे तो आप कॉमन सेंस से गेस कर ही गए होगे भाई, पहले एल कैलकुलेट करोगे, फिर आर कैलकुलेट करोगे, फिर रिटर्न मारोगे ना एल एंड आर, समझ रहे हो कि नहीं? तो पहले आप एल कैलकुलेट करने के लिए भागोगे, इस तरफ से सारा एल कैलकुलेट होके आ गया, यहाँ से जीरो आ गया, ठीक है, हमने देख लिया था। फिर आर अब पूरा कैलकुलेट करने के लिए भागोगे इस तरफ से, ठीक है, R is equal to S B T P right था, तो ऐसे सारा कैलकुलेट करके आओगे, तो यहाँ से आर देख रहे हो पूरा ये सारा बाइनरी था ही था, तो वन आया होगा, स्ट्रिक्ट बाइनरी था ही था। फिर अब आपने क्या रिटर्न मारा होगा, एल एंड आर, तब जाकर के जीरो रिटर्न हुआ होगा ऊपर, तो पूरा राइट कैलकुलेट करने के लिए बैठ जाओगे तो मुसीबत हो जाएगी। तो शॉर्ट सर्किटिंग हम यहाँ यूज नहीं कर पाए, एक लाइन में लिखना सारा कुछ, तब शॉर्ट सर्किटिंग काम आएगी, ऐसे यहाँ पे काम नहीं आने वाली बेटा, प्लीज ध्यान रखना, ठीक है। तो काम तो आएगी, ऑफकोर्स शॉर्ट सर्किटिंग का कंसेप्ट है, तो फिर ये ये जीरो होगा अगर, तो फिर यहाँ पे हम देखेंगे नहीं, सीधा रिटर्न कर देंगे। बट मजे की बात कहना, आप कैलकुलेट तो करके आए हो ना, सारी मुसीबत तो यहीं कराए ना, एक स्टेप में क्या उखाड़ा तुमने, यहाँ पे कितने सारे स्टेप्स में बचा गया अगर हमने ये ये काम किया होता तो, समझ रहे हो? तो इसलिए ये मेथड सबसे बेस्ट होता है, इसलिए मैं आपको ये मेथड दिखाता हूँ। वो, वो बच्चों वाला मेथड है भाई, पहले लेफ्ट कैलकुलेट करो, फिर राइट कैलकुलेट करो, फिर दोनों का एड प्लस करवाओ या एंड करवाओ, जो करवाना करवाओ, जैसे पीछे हम करते आ रहे थे, याद आ रहा होगा आप लोगों को, पीछे ही तो करते आते थे ना ये। अब अब ये तो हम प्रो हो चुके थे तो ये सारा काम किया था, नहीं तो पहले तो मैं आपको ये कराता था, बिल्कुल बच्चों वाला स्टाइल था वो। याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है ना?
दिखाया था मैंने पीछे, मेरे ख्याल से आपको याद आ रहा होगा पीछे प्लीज, है ना। लास्ट लेक्चर में हमने ऐसे देखे थे कि पूरा पूरा लिखना और वो सब करना फालतू की बातें थी, है ना, याद आ रहा होगा आप लोगों को। तो वो मजा नहीं है, वो एक तो टाइपिंग भी बहुत ज्यादा लगती है हमारी, और उसके बाद फिर प्रोग्राम भी ज्यादा एफिशिएंट नहीं बनता। ये, ये बहुत बढ़िया और बहुत अच्छा है, ठीक है। तो शॉर्ट सर्किटिंग का कंसेप्ट यूज करना ये सबसे बेस्ट वे होता है। Return SBTP left and SBTP right. तो एसबीटीपी लेफ्ट में अगर बाय चांस जीरो दे दिया तो zero and something is zero only, तो सीधा रिटर्न जीरो मारोगे, आगे पूरा पी राइट, पूरा का पूरा राइट वाला पार्ट आप बचा गए हो। थोड़ा सा सोचो बेटा, समझ में आएगा, और ज्यादा मेरे ख्याल से मुझे बोलने की जरूरत नहीं है। अच्छा, अब मैं क्या करता हूँ, आप इसको नोट डाउन कर लो भाई, हो गया जी, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इसका एनालिसिस मेरे ख्याल से आपको खुद से आना चाहिए, है ना। मैं होमवर्क में देकर के भागता हूँ, आप एनालिसिस का खुद से बिठाना, ठीक है। एनालिसिस मतलब वही क्या करना है एनालिसिस में, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी में सारा कुछ बताना है आपको, बेस्ट केस, वर्स्ट केस और एवरेज केस, वो सारा बताना है। बहुत अच्छी अच्छी बातें हैं वो सारी, टाइम लगा के मैंने आपको तसल्ली से समझाना है, इसलिए मैं अगले लेक्चर में जाऊंगा। बाकी बेशक से आप अपने आप गेस करके आना, मेरे ख्याल से आप गेस कर जाओगे, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी best case, worst case, average case, ये होमवर्क है आपका। आप अपने आप से सोचो, समझो, करो। नेक्स्ट लेक्चर में आकर के यहीं से आगे बढ़ाऊंगा और आपको सारी एनालिसिस करके दिखाऊंगा इसकी, ठीक है बेटा। चलो इतना ही रखते हैं, यहीं से आगे नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much, bye bye. Video अच्छा लगेगा प्लीज लाइक करना, अपने फ्रेंड के साथ शेयर जरूर करना। Bye bye. Hello everyone, अगर आप लोगों को मेरा काम पसंद आ रहा है आप प्लीज़ वीडियोस को लाइक करते रहा करो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर किया करो ताकि मुझे मोटिवेशन मिले, मैं और ज़्यादा से ज़्यादा काम कर सकूँ आप लोगों के लिए। और अगर आप मुझे डोनेशंस देना चाहते हो तो क्यूआर कोड आपको मिल जाएगा आप चैनल बैनर पे राइट हैंड साइड में, ऊपर टॉप राइट में। अगर आप कंप्यूटर पे देख रहे हो तो टॉप राइट कॉर्नर में मिल जाएगा, नहीं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप उस लिंक पे क्लिक करके डोनेशन जो भी देना चाहो वो दे सकते हो। डाउट्स की बहुत प्रॉब्लम रहती है स्टूडेंट्स को कि रियल टाइम डाउट्स हम सॉल्व नहीं कर पाते फटाफट से, जैसे चाहे आप पेड कोचिंग में हो चाहे आप फ्री पढ़ रहे हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आप जहां से भी कुछ भी पढ़ रहे हो मुझे इसमें दिक्कत नहीं है। आप मेरा टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वहां पे आपके जो भी डाउट्स हैं आप पूछ सकते हो। बहुत ज्यादा एक्टिव ग्रुप है, बहुत सारे स्टूडेंट्स एक्टिव रहते हैं ग्रुप में, फटाफट से आपको रिप्लाई मिल जाएगा। लेकिन और अगर आप और ज्यादा मैनेज्ड वे में चलना चाहते हो, बहुत अच्छे से प्रॉपर मैनेज तरीके से कि डाउट्स अलग अलग हो, हम जैसे टीओसी का अलग चैनल हो, कंपाइलर का अलग चैनल हो, डिजिटल का अलग चैनल हो एंड सो ऑन, तो अलग चैनल वाइज चैनल हमने बना रखा है। बहुत अच्छा सा डिस्कॉर्ड सर्वर हमने मेंटेन किया है, है ना, एक स्टूडेंट ने बना करके दिया था, तो आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सब कुछ फ्री है भैया ना, मैं किसी चीज के लिए पैसे चार्ज नहीं करता हूँ, everything is free of cost. Donation देना चाहते हो आप, मोस्ट वेलकम, आप दे सकते हो, बट ये सब चीजें मैं आप लोगों के लिए लाइफ टाइम फ्री रखूंगा। डिस्कॉर्ड सर्वर हो गया, टेलीग्राम चैनल हो गया और मेरा YouTube चैनल हो गया, everything will be free of cost. मैं अपने मुंह से कभी कुछ नहीं मांगूंगा आपसे, ठीक है। आप जो देना चाहते हो आप वो मुझे दे सकते हो। Okay, thank you so much, bye bye.